नमस्कार, सबसे बड़ा सवाल देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। बिहार के मुख्यमंत्री की बातों को समझना बड़ा मुश्किल है। वो कब क्या बोल दे, किस पर प्यार लुटाए, किससे दुश्मनी कर बैठे, कुछ कहा नहीं जा सकता। एक बार फिर से Nitish Kumar के एक बयान ने बिहार में राजनीतिक हलचल तेज कर दी है। इस बार Nitish Kumar ने लालू के लाल पर प्यार लुटाया है। दरअसल हाल ही में Nitish Kumar ने मीडिया से बातचीत में तेजस्वी यादव के कंधे पर हाथ रखते हुए साफ तौर पर कह दिया कि अब ये बच्चा ही हम लोग का सब कुछ है। मतलब Nitish Kumar ने एक बार फिर तेजस्वी यादव को अपना उत्तराधिकारी बताया है। तो इस बार Nitish Kumar ने आखिर ऐसा क्यों कहा, क्या चल रहा है बिहार की राजनीति में, बताएंगे आपको। चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
ये Nitish Kumar इस तरह के बयान क्यों दे रहे हैं?
देखिए, ये बड़ा कंफ्यूज करने वाला बयान है। किसके लिए? JDU के नेताओं के लिए। हड़कंप मचा हुआ बिहार के अंदर में कि भाई ये क्या कर दिया इन्होंने, ये क्या बोल दिया, एक तरीके से आपने उत्तराधिकारी घोषित कर दिया। मजबूरी है या फिर ये जो प्रशांत किशोर जो कहते रहते हैं कि भाई उम्र का असर, मतलब सठिया गए हैं कुछ लोग, उनके करीबी जानकार लोग ये कह रहे हैं, कुछ लोगों ने तो चिट्ठी भी लिख दी कि मेंटल बैलेंस जो है वो खत्म हो गया है, Nitish Kumar को याद नहीं रहता है कि आज क्या बोले, क्या बोले, नहीं बोले, उनकी मेमोरी लॉस होते चली जा रही है, he is not fit to govern, इस तरह की बातें उठाई जा रही है। और ऐसे में ये बयान आ जाना, और ये बयान कब आया है? जब ठीक दो दिन पहले उन्होंने कह दिया था कि भाई हम तो भारतीय जनता पार्टी के जन्म जन्मांतर के दोस्त हैं,
जी। मरते दम तक साथ रहेंगे,
मरते दम तक साथ रहेंगे, कस्में खा रहे थे दोस्ती की कि अभी अलग हो गए तो हो गए, क्या फर्क पड़ता है। लेकिन शायद उनको बुरा लग गया, उन्होंने कोशिश तो की नजदीक जाने की, भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने कहा कि आपके लिए दरवाजा बंद है। यह बयान आया नहीं कि अमित शाह की तरफ से आ गया कि ये किसी भी कीमत पे Nitish Kumar के लिए कोई जगह नहीं है एनडीए के अंदर। ये बार बार धोखा देना ये पॉसिबल नहीं है कि हम उनको अपने साथ ले लें। बहुत मखौल उड़ाया गया, वो तक तो ठीक है, लेकिन अचानक से क्या हुआ, कि आपने उस व्यक्ति को अपना उत्तराधिकारी बता दिया जिसको पिछली बार भ्रष्टाचार के मामले में आपने अपने गठबंधन से बाहर कर दिया था, रिश्ते आपने तोड़ लिए थे।
जी। हम्म।
आपने उत्तराधिकारी उस व्यक्ति को बनाया है या चुना है, उसके बारे में बयान दिया है जिसने आपका नाम रखा है पलटू राम।
हम्म।
पलटू राम बीजेपी वालों ने नहीं रखा, nitish kumar को पलटू राम, पलटू चाचा, ये तेजस्वी यादव की देन है। ये तो ठीक वैसा ही है राहुल गांधी की तरह। राहुल गांधी को पप्पू किसने सबसे पहले कहा, किसने नाम रखा पप्पू? तो नवजोत सिंह सिद्धू ने। और राहुल गांधी ने नवजोत सिंह सिद्धू को पार्टी का जो अध्यक्ष बना दिया पंजाब के अंदर। तो ये इस तरह की चीजें जो आप करेंगे राजनीति में तो उसका रेमिफिकेशन क्या होगा ये समझना जरूरी है।
हम्म।
अब ये बयान तो आ गया, बाकी JDU वाले कोई कुछ बोलने को तैयार नहीं है, क्योंकि करंट जो है वो लगा है JDU के नेताओं को, क्योंकि ये बात बिल्कुल वही जिसको कहते हैं कि भाई अटेस्ट कर दिया गया जो पिछले छह सात महीने से पटना के पॉलिटिकल सर्कल में जो बात चल रही है, जिसको लेकर के बवाल मचा हुआ है JDU के अंदर, जिसको लेकर के कई सारे JDU के लीडर पार्टी छोड़ के भाग गए।
हम्म।
क्यों? क्योंकि एक बहुत बड़ी पॉसिबिलिटी लोग देख रहे हैं कि nitish kumar अपनी कुर्सी बचाने के चक्कर में और प्रधानमंत्री बनने के उसके सनक में वो JDU का विलय करने वाले हैं RJD.
हम्म।
अब JDU का विलय अगर RJD में हो जाएगा, ये तो खैर अपना फेस वैल्यू खत्म हो गया है nitish kumar का, लेकिन जो लोग वोट मांगे ये तो चुनाव लड़ते नहीं है। nitish kumar ने चुनाव लड़ना छोड़ दिया है, लेकिन जिनको जनता के बीच जाकर के वोट मांगना है, सांसदों को या विधायकों को, वो किस मुंह से जाएंगे वोट मांगने के लिए? हर बार आप वोट मांगने चले जाते हो किस चीज के लिए? भाई लालू के जंगल राज को हटाएं, लालू को वापस नहीं आने देना है, लालू के, लालू यादव और कांग्रेस पार्टी के खिलाफ ही
जी।
JDU का जन्म हुआ और आज ये पार्टी जो कुछ भी है वो लालू विरोध की वजह से है। जो लोग इनको समर्थन देते आए हैं, चाहे वो ओबीसी हो, चाहे कोई भी हो, कोई भी वोट बैंक हो, वो इसलिए जो लोग लालू से त्रस्त थे वही nitish kumar के साथ आए और आपने बिहार को जंगल राज मुक्त करने का वादा किया था, इसलिए लोगों ने आपको समर्थन दिया। और अचानक से आप कह रहे हो कि उस जंगल राज के जो प्रणेता लोग हैं वही आपका उत्तराधिकारी बन गया। पलटू राम तो बात समझ में आता है, ये तो समझ में नहीं आ रहा है कि क्या शब्दावली का इस्तेमाल किया जाए। राजनीति तो समझ में आती है,
लेकिन क्या विलय की बात को JDU के नेता स्वीकार करेंगे?
इसलिए तो बवाल मचा हुआ है। अगर इसके ऊपर nitish kumar ने क्लैरिफिकेशन नहीं दिया एक सप्ताह के अंदर, आप देखेंगे कि कई सारे लोग JDU छोड़ के निकल लेंगे वहां से, क्योंकि उनको अपनी कंस्टिट्यूएंसी में जाना है, उनको अपने समर्थकों, अपने वोटरों को मुंह दिखाना है, इनको तो कहीं नहीं जाना।
हम्म।
और ये क्यों? क्योंकि ये nitish kumar के लिए डेड एंड आ गया। कई राउंड्स ऑफ बातचीत हो चुके, लालू यादव एक इंच भी जमीन उनको देने को तैयार नहीं है। कैसी जमीन? आप देखिए कि क्या कोल्ड रिस्पॉन्स आया लालू यादव की तरफ से, बहुत ही कोल्ड रिस्पॉन्स आया।
जी, वो कह रहे हैं ठीक है, बहुत अच्छा है।
उन्होंने कहा बहुत अच्छा, वो जान रहे हैं क्यों लालू यादव जानते हैं। लालू यादव हमेशा कहते हैं कि nitish kumar ऐसा कोई सगा नहीं नीतीश ने जिसको ठगा नहीं, नीतीश की आंत में दांत है, पता ही नहीं चलेगा किस समय क्या कर लेगा। ये अविश्वास,
हम्म।
तो ये अविश्वास राजनीति में कैसे परिलक्षित होती है? तो लालू यादव ने साफ कह दिया है कि भाई सीटों का बंटवारा जो है वो कितने किसके सांसद हैं उस फॉर्मूले पे नहीं, झगड़ा फॉर्मूले का है कि 40 सीटें हैं, उस 40 सीटों में JDU के पास कितना आएगा, आरजेडी के पास कितना जाएगा, कांग्रेस पार्टी कितने पे लड़ेगी और बाकी गठबंधन में जो छोटे मोटे चिंटू पिंटू है उन लोगों को कितना दिया जाएगा। nitish kumar का कहना है कि चूंकि हमारे पास 16-16 विधायक हैं तो कम से कम हमारे पास तो 16 सीटें आनी चाहिए।
जी।
nitish kumar कह रहे हैं कि 16 सीटें अगर इसको दे दिया, 10 भी जीत गया तो फिर क्या होगा? चुनाव के बाद ये वापस चला गया अपने जन्म जन्मांतर, जब तक जिंदा हूं तब तक बीजेपी के साथ हूं, वो अगर चला गया बीजेपी में तो हम क्या करेंगे? इसका तो कोई भरोसा है नहीं। दूसरी तरफ अगर 16-16 अगर आप इनको ही दे दोगे, कांग्रेस पार्टी भी कह रही है 10, और भी इधर उधर खुदरे लोग हैं, तो क्या 13-14 सीटों के ऊपर लड़ेगी RJD? RJD 25 सीट के नीचे कहीं भी कॉम्प्रोमाइज करने को तैयार नहीं है। और उनका कहना है कि विधायकों की संख्या के मुताबिक जो है उस प्रोपोर्शन में जो है आप सीटें बांटें। वो सिर्फ 7 से 8 सीटें देने को तैयार हैं, इसलिए लफड़ा फंसा हुआ है। nitish kumar ने बीजेपी के साथ दोस्ती का बयान देकर ब्लैकमेल करने की कोशिश की, ये ब्लैकमेल चला नहीं। इसलिए अब लालू यादव के बेटे को भाई यही उत्तराधिकारी है, यही वो है, यही वो है, ये सब कर करा करके ये किसी भी तरीके से 16 सीटों के ऊपर उनकी नजर बनी हुई है और वो नहीं होगा तो फिर ये क्या करेंगे। लेकिन गलती यहीं पे हो गई कि जो अफवाह जिस चीज की वजह से JD(U) के तमाम नेता एक दो को छोड़ के, ललन सिंह वगैरह को छोड़ के लोगों की नींद उड़ी हुई है कि nitish kumar क्या करेंगे, विलय हो जाएगा, उसको इस तरह के बयान से और ज्यादा हवा मिली है। एक महीना लगेगा, ये देखिए किस तरीके से JD(U) के अंदर में एक भारी विद्रोह जो है वो नजर आएगा।
जी धन्यवाद समझाने के लिए।
धन्यवाद।
वैसे nitish kumar ने ऐसा बयान कोई पहली बार नहीं दिया है। मुख्यमंत्री नीतीश वैसे तो कई बार खुले मंच से उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव को अपना उत्तराधिकार घोषित कर चुके हैं और एक बार फिर से nitish kumar ने यही काम किया है और इस बयान पर लालू यादव ने भी हामी भर दी है। आप अपनी राय कमेंट करके लिखें। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।